हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम हम लोग कवर करने वाले यस एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ जिससे रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था। आप सभी लोगों को पता ही है कि बहुत सारी अलग अलग खबरें आती रहती है, तो पिछले हफ्ते एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी आपके सामने आई थी। सो आप सभी लोगों को पता है कि फिलहाल तो रिजल्ट का सीज़न चल रहा है, तो मैक्सिमम हम लोगों ने रिजल्ट से रिलेटेड जो स्टॉक स्पेसिफिक चीज़ें होती है उनके ऊपर ज़्यादा फोकस रखा। और जैसे मैंने प्रॉमिस भी किया था कि इस प्रकार की जो खबर रहेगी इसको हम लोग सैटरडे संडे आराम से यहाँ पे कवर कर सकते हैं, कोई जल्दबाजी की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। सो, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था तो वैसे ही आप देख सकते हो आज संडे है तो इस टॉपिक को यहाँ पे मैं कवर कर रहा हूँ। सो डेफिनेटली हम कह सकते हैं ये बहुत अच्छी खबर हमारे सामने आती हुई देखने को मिली। और खबर किस चीज़ से रिलेटेड है तो दोस्तों sebi से रिलेटेड। सो sebi आप सभी लोगों को पता ही है हमारे मार्केट का रेगुलेटर है, ठीक है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो sebi एक बहुत ही बड़ा मेगा प्लान यहाँ पे लेकर आगे बढ़ रही है। एंड अगर उनका ये मेगा प्लान सक्सेसफुल हुआ दोस्तों तो शायद से मतलब पूरे दुनिया में भारत ये पहली कंट्री बन जाएगी ऐसा कुछ करने जा रही है। सो डेफिनेटली ये वाला जो प्लान है दोस्तों इसके ऊपर हर किसी का फोकस यहाँ पे लगा हुआ है। सो किस बात की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे सेटलमेंट साइकिल की। यस, सेटलमेंट साइकिल मतलब आप सभी लोगों को पता ही होगा कि अगर आप sharemarket में यहाँ पे शेयर्स को खरीदते हो, डिलीवरी हिसाब से हम लोग बात करना चाहेंगे। सो मान लीजिए मिस्टर ए है एंड दूसरा मिस्टर बी है, ठीक है। अगर आप शेयर्स को यहाँ पे बाय करते हो, ऑब्वियसली कोई तो सेल करेगा, ठीक है। जो बाय करेगा उसके अकाउंट में शेयर्स आएंगे, जो सेल करेगा उसके अकाउंट में ऑब्वियसली पैसा आ जाएगा। और ये सारी चीज़ें होने के लिए आपको पता है यस टाइम लगता है। ऐसा नहीं होता क्या मतलब अभी कल के दिन की बात करें, कल कौन सा वार है, सोमवार है, मंडे है, तो मान लीजिए अगर आपने मंडे को कोई शेयर खरीदा या फिर किसी ने कोई शेयर बेचा, क्या उसी दिन आपको क्या पैसा मिल जाता है या फिर आपके डीमैट अकाउंट में शेयर इमीडिएटली आ जाते हैं? हाँ, रिफ्लेक्ट हो जाते हैं बट वो आते नहीं है, टाइम लगता है। यस, सो ये जो सेटलमेंट साइकिल है, पहले क्या चलता था आपने सुना होगा, मतलब मैं रिसेंटली चीज़ें लेना चाहूँगा, एकदम नाइन्टीज़ के ज़माने में हम लोग नहीं जाएंगे। सो टी प्लस टू चलता था, आप सभी लोगों को पता ही होगा। Then अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है कि अभी रिसेंटली हम लोग को टी प्लस वन की भी शुरुआत यहाँ पे होती हुई देखने को मिली थी। अगर आप एन एस ई के साइड पे भी जाओगे या फिर अगर आप चीज़ों को चेक भी करते होगे, अगर आपने शेयर भी खरीदे होंगे तो यहाँ पे टी प्लस वन की चीज़ें हम लोग को स्टार्ट होती हुई देखने को मिली। एंड ये जो टी प्लस वन की जो शुरुआत यहाँ पे हुई थी तो इसके चलते जो इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो यस ये हमारी सेकेंड कंट्री बनती हुई देखने को मिली थी आफ्टर चाइना, क्योंकि चाइना ने में भी हम लोग को टी प्लस वन की शुरुआत होती हुई देखने को मिली थी। सो डेफिनेटली इंडिया भी यहाँ पे सेकेंड कंट्री बना था टी प्लस वन के चलते। और ये जो चीज़ें हैं वो जस्ट अभी हम लोगों को जनवरी में ही स्टार्ट होती हुई देखने को मिली थी। कौन सा? टी प्लस वन। सो अभी हम लोग कह सकते हैं जो कि आप शेयर खरीदते हो या फिर जिसका पैसा अकाउंट में आना है, जो गैप हम लोग को देखने को मिलता था वो गैप हम लोगों को यस बहुत कम होते हुए देखने को मिला था। पहले तो कितना टाइम लगता था, हफ्ते हफ्ते लगते थे आपके अकाउंट में पैसे आने के लिए, राइट। एंड शेयर्स भी अगर आपने खरीदे होंगे तो आपके डीमैट अकाउंट में आने के लिए, ठीक है। इसी से रिलेटेड कितने सारे स्कैम्स भी हम लोगों ने देखे थे।
ठीक है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें दोस्तों, ये जो गैप है जितना कम होगा, और अगर ये गैप को ही अगर सीधा ख़त्म ही अगर कर दिया गया तो हम लोग कह सकते हैं यस, इसके चलते बहुत सारे स्कैम्स रुक सकते हैं, बहुत सारी गड़बड़ी यहाँ पे रुक सकती है एंड चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट वे से ईजी हो जाएगी। मतलब कोई दिक्कत नहीं है, आज शेयर खरीदा आज ही आप लोगों के अकाउंट में आ जाएगा, या फिर आज ही बेचा तो आज ही आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। मतलब sebi यहाँ पे प्लान करे दोस्तों टी प्लस ज़ीरो का, यस बहुत बड़ा मेगा प्लान लेकर चल रहे हैं, क्योंकि जैसे मैंने शुरुआत में बोला दुनिया में अभी तक कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसने टी प्लस ज़ीरो के ऊपर काम किया। टी प्लस वन पे चाइना था, उसके बाद हम लोग आ गए। सो यही चीज़ के चलते दोस्तों हम लोग को ज़बरदस्त बातचीत होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड अगर हम लोग बात करें ये चीज़ सक्सेसफुल करने के लिए रियल टाइम सिस्टम का इस्तेमाल यहाँ पे किया जाने वाला है। अभी रियल टाइम सिस्टम मतलब बेसिकली क्या होता है, अ, इसका बेस्ट एग्जांपल अगर मैं दे दूँ तो आप रेलवे टिकटिंग का भी देख लो, ठीक है। अगर आप मान लीजिए आप इंडिया के किसी भी शहर में बैठे हो, किसी भी स्टेट में बैठे हो, ठीक है, अगर आपको एक पर्टिकुलर रूट का ही एक स्पेसिफिक ट्रेन बुक करना है, जैसे कि अगर हम लोग मान लेते हैं कि चेन्नई से अगर आपको दिल्ली जाने वाली कोई ट्रेन बुक करनी है जिसका नंबर है ज़ीरो ज़ीरो वन, ऐसा पकड़ लो करके, ठीक है, और उसमें जो सीट्स रहते हैं मान लीजिए कि लिमिटेड सीट्स ये छः सीट्स है करके। सो अगर कोई जोधपुर से अगर बुक कर रहा होगा, चाहे कोई इंदौर से बुक कर रहा होगा, चाहे कोई कन्याकुमारी से बुक कर रहा होगा, ठीक है, किधर से भी कोई बुक कर रहा होगा, तो आपको पता ही है कि मान लीजिए किसी ने यहाँ पे ये वाला टिकट बुक कर लिया तो बाकी लोग करने जाएंगे तो वो बुक नहीं होगा। क्यों? इतना फास्ट होता है दोस्तों सिस्टम, क्योंकि वो बुक हो गया। सो यही चीज़ दोस्तों मार्केट में भी लाने की कोशिश करेंगे, इसी को बोलते हैं रियल टाइम। एक ही टाइम मतलब इतना टाइम इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों कि फटाफट समझ में आ जाता है कि कहाँ पे बाइंग हुआ है, कहाँ पे सेलिंग हुआ है, तो इसकी कोशिश की जाएगी। सो इसी को बोला जाता है दोस्तों रियल टाइम सिस्टम। अगर इसका डेफिनेशन अगर आपको पढ़ना है तो आप देख सकते हो कि एक ऐसा प्रोसेसिंग सिस्टम यहाँ पे रहता है जो कि आपको हार्डवेयर में भी देखने को मिलेगा, सॉफ्टवेयर में भी देखने को यहाँ पे मिलेगा। एंड इसके चलते क्या फंक्शन ये होंगे, can respond to events within predictable and specific time constraint. इतना फास्ट यहाँ पे होना चाहिए, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है। अगर यहाँ पे टेक्निकली बहुत ज़्यादा इश्यूज हुए तो गड़बड़ हो सकती है, तो इसलिए ये सबसे बड़ा चैलेंज देखने को मिल रहा है। बट येस, इसी के ऊपर हम लोग को sebi काम करते हुए देखने को मिल रहा है। और ये कोई हवे में उड़ती उड़ती बात नहीं है दोस्तों, sebi के चीफ की ही बात करें तो उन्होंने ही बोला है कि ये जो इंस्टेंट सेटलमेंट का जो मतलब वो प्रोसेस की बात करें, टी प्लस ज़ीरो की बात करें, इसके ऊपर उनका काम वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है। ये चीज़ जल्द से जल्द वो सामने आएंगे। तो ऑब्वियसली रिपोर्टर ने पूछा भी कि कब तक आ सकता है, तो उन्होंने कहा कि I am not sure कि, अ, मतलब कितना फटाक से आएगा करके, बट उनका मतलब टारगेट तो है कि इसी फाइनेंशियल ईयर मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक लाने का उनका प्लान है। बट अगर नहीं हुआ मान लीजिए तो डेफिनेटली नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर तक तो आ ही सकता है, मतलब 31 मार्च 25 तक तो आ ही सकता है। ये वो टारगेट लेकर चल रहे हैं। बट अर्ली टारगेट की बात करें तो यस, इसी फाइनेंशियल ईयर में भी यहाँ पे चीज़, अ, एप्लीकेबल हो सकती है, वो ला सकते हैं, ऐसी मतलब कोशिश तो करेंगे, सिंपल तो है नहीं। सो ये पॉइंट उन्होंने बोला है। सो डेफिनेटली अगर ऐसी चीज़ें हो जाती है, टी प्लस ज़ीरो की अगर हम लोग बात करें, सेम डे सेटलमेंट अगर हो जाता है तो बहुत कुछ बेनिफिट्स हम लोग को देखने को मिलेंगे। ये देखिए उन्होंने खुद बोला है ये पॉसिबल हो सकता है क्योंकि रियल टाइम पेमेंट सिस्टम करना पड़ेगा, then unified, अ, पेमेंट की अगर हम लोग बात करें, मतलब यूपीआई की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, online डिपॉजिटरीज की अगर हम लोग बात करें, टेक्नोलॉजी स्टैक की बात करें, सबको लेकर चलना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग इस चीज़ में सक्सेसफुल यहाँ पे आगे बढ़ सकते हैं। सो देखना पड़ेगा ये होता है या नहीं। होने के लिए कोई मुझे नहीं लगता कि ठीक है इस फाइनेंशियल ईयर में ना हो, बट अगले फाइनेंशियल ईयर में हो सकता है करके। एंड अगर ये हुआ तो डेफिनेटली इसके बेनिफिट्स हम लोग को बहुत सारे देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा, ट्रांसपेरेंसी। कि मतलब पहले तो समझ में नहीं आता था कि टी प्लस टू कब आएगा, आज खरीदा है कल आएगा कि दो दिन बाद आएगा कि तीन दिन बाद आएगा, ये सारा कन्फ्यूजन ही दूर हो जाएगा। जो आने वाले नेक्स्ट प्लेयर होंगे उनके लिए तो कितना ईजी बन जाएगा मार्केट, नए यंगस्टर के लिए आज खरीदा आज ही मिल जाएगा, आज बेचा आज ही अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। सो ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है दोस्तों, investor के लिए सेफगार्ड बढ़ेगा। कैसे कि जो पैसा या फिर जो शेयर्स की अगर हम लोग बात करें, जो स्टॉक ब्रोकर के पास रहता था money, वो हम लोग को स्टक होते हुए देखने को मिलता था, क्या पता वो क्या करते उससे रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे स्कैम इसी से रिलेटेड तो हुए थे। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को बहुत कुछ हद तक कम होते हुए देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली फ्रॉड स्कैम जैसी चीज़ें जीरो तो नहीं होती है, कुछ ना कुछ तो रास्ता निकाल ही लेते, बट येस वो जो उसका जो क्वांटम है वो हम लोग को कम होते हुए देखने को मिलेगा। ये उसका सबसे बड़ा बेनिफिट देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड इसी के ऊपर sebi फिलहाल काम करते हुए देखने को मिल रही है। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे तो ऑब्वियसली ये जो सेटलमेंट सिस्टम टी प्लस ज़ीरो की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली Mutual Fund में भी चीज़ें हम लोग को बदलते हुए देखने को मिलेगी। सो Mutual Fund के बेसिक रूल तो आपको पता ही होंगे कैसा, मतलब Equity मार्केट की बात करें सो पहला हमारा कैसा था, टी प्लस टू था, ठीक है, तो टी प्लस टू नॉर्मल यहाँ पे चलता था, तो Mutual Fund के लिए एक्स्ट्रा और एक दिन लगता था। सो बाद में टी प्लस वन हुआ तो Mutual Fund के लिए टी प्लस टू हुआ। एंड अगर डेफिनेटली अगर हमारे इधर, हमारे इधर मतलब Equity बाजार की बात करें, अगर टी प्लस ज़ीरो हो जाता है, सेटलमेंट साइकिल की बात करें, उसी दिन हो जाता है, सेम डे हो जाता है, तो Mutual Fund टी प्लस वन में आ जाएगा, मतलब उनको भी बेनिफिट मिलते हुए देखने को मिल सकता है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखिए कि फेब मंथ की बात करें, ठीक है, अभी मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जो Equity मार्केट की बात करें टी प्लस वन में जंप करते हुए देखने को मिला जनवरी में। सो फेब मंथ में जो Mutual Fund वाले थे वो टी प्लस टू में हम लोग को शिफ्ट होते हुए देखने को मिले, ठीक है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर टी प्लस ज़ीरो हो जाता है तो फिर sebi क्या करेगा, म्यूचुअल फंड्स को बोलेगा कि टी प्लस वन में सेटलमेंट साइकिल में आप यहाँ पे शिफ्ट हो जाओ करके। सो यहाँ पे भी हम लोगों को क्या देखने को मिल सकता है, एक अच्छा खासा बेनिफिट investor को होते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि जितना जल्द से जल्द यहाँ पे चीज़ें आपके अकाउंट में आ जाएगी उतना सेफ्टी भी बढ़ जाता है। एंड खास करके अगर हम लोग बात करें कि मान लीजिए किसी ने कोई शेयर खरीद भी लिया है, अगर उसको बेचना भी होगा, देखना पड़ेगा कि क्या-क्या रूल्स रेगुलेशंस वो लेकर आते हैं। सो वो चाहे तो तुरंत भी शायद से यहाँ पे बेच सकते हैं, इस प्रकार का भी प्रावधान यहाँ पे आ सकता है। तो ये चीज़ें भी हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकती है। तो चाहे फिर यहाँ पे Mutual Fund क्यों ना हो या फिर अगर हम लोग Equity मार्केट की भी बात क्यों ना करें, सो टी प्लस ज़ीरो से डेफिनेटली बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है, बट बहुत ज़बरदस्त चैलेंजिंग वाली चीज़ है, वैसा पूरा सिस्टम यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। एंड अगर ऐसा हुआ तो जैसे मैंने आपको शुरुआत नहीं बोला कि इंडिया पूरे दुनिया का पहला देश बन जाएगा जिसने इस प्रकार की चीज़ यहाँ पे अडॉप्ट की है करके। सो देख लेते हैं कब होता है, होता है भी या नहीं होता है। सो।
आशा करता हूँ जिन लोगों ने रिक्वेस्ट किया था उनकी रिक्वेस्ट भी मैंने फुलफिल किया, क्योंकि ये जो जैसे मैंने कहा ये थियोरी टाइप का टॉपिक था, बट इसका एक्सप्लेनेशन इंपॉर्टेंट था, इसलिए सैटरडे संडे में इस प्रकार के मैं वीडियोस को भी मतलब टॉपिक को कवर कर लेता हूँ। सो अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट को अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।